एक बार की बात है जब मारकांडे डिशी एक नदी के किनारे तपस्या कर रहे थे कि रिशीयों में श्रेश्ट है मारकांडे हैं मैं आपकी तपस्या से प्रसंद हुआ आखे खोलो कि रिशी से प्रसंद है प्रसंद है जब में आखे खोलो आपके चर्णों मेरा शत्षत प्रणाम आज आपके दर्शनों से मैं धन्ने हो गया प्रभू हम आपकी भक्ति एवं साधना से प्रसन्न हुए भक्तमारकंडे बोलो क्या वर चाहिए ए नात आज आपका मुझे दर्शन हुआ यही मेरे लिए सबसे बड़ा वर है किन्तु फिर भी ए प्रभू जिस माया से संपून जगत मोहित हो रहा है उस माया को देखने की मेरे दिल में प्रभल इच्छा है किन्तु ये भी विंती है कि आप मुझे अपने चड़नों से कभी अलग ना करें ये कैसी इच्छा कर रहे है मारकंडे जी ये माया देखने योगे नहीं होती इससे आप बहुत दुखी हो जाओगे स्वयम को भूल जाओगे ये भगवन जब आपके चड़नों में रहूंगा तो मुझे किसी भी परकार की चिंता करने की अवशक्ता नहीं है आप तो मुझे माया से निकाल ही लेंगे प्रभू ठीक है रिशिवर आपके इस हट के कारण हम आपकी ये इच्छा पूरी कर देते हैं आप माया देखने के लिए तयार हो जाईए किन्तु भगवन मैंने तो आपका पूजन किया ही नहीं कि आप एक पल रुके मैं अभी चंदन घिसकर आपका पूजन करता हूं कर दो मैं एक पल पर आपके अमाना घ्यम ट्रभू берूता को ये पहिस नहीं इस पर रहा मैं आपका पल दोखके बिसका है बच्चाओ और इस प्रकार नरायन भगवान की माया से मोहित होकर मारकंडे जी स्वयम को एक इस्त्री के रूप में नर्दी में बहते हुए देखने लगे बचाओ पचाओ genetic useless कर दो कर दो कर दो दो जो में जो हो च्त्री आचाओ आई बच्चाओ आःएं भचाओ आञा को नरा सų आइचाओ आई खिंग भांडे तो आज अजय खाव खाव जाव थाव भूग भूग ठाव अजय या झाल अजय जाव बग्वाव परते हैं झाल झाल। तुम कौन हो? और तुम्हारी ये दशा कैसे हुई? तुम नदी में कैसे गिरी? कहीं तुम्हें किसी ने धकेल तो नहीं दिया? इसी हाथ से पहले या कभी भी देखा नहीं, ना जाने कोंन है? और कहां से आई ये? कुछ कहती क्यों नहीं? कौन हो तुम? तुम्हारा गाओं कौन सा है? किस परिवार से हो? मुझे कुछ ही याद नहीं. कि मैं कौन हूँ? मुझे ये भी नहीं पता कि मैं कहां से आई हूँ? और मेरा घर कहां है? ऐसा कैसे हो सकता है? कि तुम्हें अपने बारे में कुछ भी नहीं पता? मैं सच कह रही हूँ. मुझे नहीं पता कि मैं कौन हूँ? कहां से आई किस परिवाद या किस काव की मुझ पर भरोजा किजिए कहीं तुम किसी दुलघटना का शिकार तो नहीं हुई हो सकता है लेकिन मुझे वो भी याद नहीं तो फिर आप कहां जाओगी तुम जहां मेरा भाग के लिए जाएगा मुझे तो कोई ठाव ठीकाना भी नहीं पता लगता है पर मात्मा ने इसे मेरे लिए भेजा है यदि ये मेरे साथ विर्वाह करने के लिए राजी हो जाए तो मेरा भागी ही खुल जाए कि अगर तुम बुरा ना मनों तो एक बात मैं कहना चाहता हूं कि क्या तुम मुझे विवाह करना पसेश्च करोगी ये आगई देख लेने तो तयानत और सचन मालूम पड़ता है और मेरे पास भी कोई रास्ता नहीं है इसलिए इसे वरभागवा की उच्छा मान कर स्विकार कर लेना ही उच्छे थे का उकciones पनला है आगे और मेरे कोई जरास्ता है जरा जराया है तो कर तो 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 को विरता है झाल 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 यूज झाल झाल हे देवी बहुत समय पहले की बात है मारकंडे नाम के एक रिशी थे जिन्होंने लंबे समय तक घोर तपस्या की इसके फल सुरू भगवान नारायण ने प्रसन्ल होकर उन्हें दर्शन दिया और उनसे वर मांगने को कहा तब उन्होंने कहा कि मुझे माया का स्वरूप दिखाई है किन्तु अपने चरणों से भी दूर न करे तब मारकंडे जी नारायण भगवान का पूजन करने के लिए चंदन खिसने लगे इतने मिनारायण भगवान ने उन पर माया का आवरण डाल दिया वे स्वयम को एक स्ट्री के रूप में नदी में बहते हुए देखने लगे और फिर एक धोबी से उनका विवाह हो गया ये तो मेरी ही कहाने सुना रहे है और जब वो माया से दुखी होगी तब स्वयम नारायण भगवान उन्हें माया से निकानने साधू का रूप धारन करके आए ए प्रभू ऑट इस अपजय को देखने की मेरे दिल में और लो माया अध्या मोज़ाइद दिली आएई प्रबल इच्छा है ये कैसी इच्छा कर रहे है मारकंडे जी ये माया देखने योग्य नहीं होती इससे आप बहुत दुखी हो जाओगे जिस माया को हटे सहिते की देखन की चाह मिला उसी से कश्ट भी और पाई मुक्त की राह मारकंडे जी को हुआ निजगनती का भान जाना भीक्षुक है स्वयमश्री नारायन भगवान नारायन भगवान है प्रभू मुझे इस माया से दिखा लिए मुझे पहचान हो गई है कि मैं ही मारकंडे रिशी हूं और आप नारायन भगवान है मेरी ही बती बारी गई थी कि मैंने माया देखने के हट की अब कृपा कर मुझे इस माया से मुक्त कर दिजिए प्रभू मुक्त कर दिजिए कहो रिशीवर क्या माया देखने के और इच्छा है नहीं प्रभू आज के बाद मैं कभी भी माया देखने के इच्छा में ही करूँगा